Welcome friends in Healths Rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टाइफाइड, जिसको हिंदी में मियादी बुखार के नाम से भी जानते हैं। यदि हम बात करें टाइफाइड की क्या पहचान होती है, उसके क्या लक्षण होते हैं, तो इसका जो सबसे पहला लक्षण होता है, इसमें क्या होता है, व्यक्ति को बहुत तेज़ बुखार आता है और बुखार लगभग 38 डिग्री सेल्सियस या 101 फ़ारेनहाइट से ज़्यादा हो सकता है। दूसरा होता है कि साथ में पेट में बहुत तेज़ दर्द होता है। कुछ लोगों में क्या होता है, इसके साथ साथ में दस्त, पेट खराब, कब्ज़ वगैरह की प्रॉब्लम भी हो सकती है। साथ में कुछ व्यक्तियों के सर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है या फिर कुछ लोगों को सांस लेने में परेशानी या खांसी वगैरह की प्रॉब्लम भी हो सकती है। साथ साथ में बदन दर्द और जोड़ों में दर्द भी होता है और ये बुखार काफ़ी समय रहने की वजह से क्या होता है, व्यक्ति का खाने का कुछ मन नहीं करता है, उल्टी सा मन करता रहता है। यदि बात करें ये होता क्यों है टाइफाइड, इसके क्या कॉजेज होते हैं टाइफाइड फीवर के, तो ये जो होता है टाइफाइड फीवर सैल्मोनेला टाइफी नाम के बैक्टीरिया के कारण होता है। ये बैक्टीरिया हमारे पास कैसे पहुंचता है, कैसे, इसका जो मुख्य कारण होता है खराब पानी या खराब खाने की वजह से होता है। काफ़ी बार हम क्या करते हैं, बाहर का खाना खा लेते हैं और पानी वगैरह पी लेते हैं जो सही नहीं होता, ये उसका मुख्य कारण होता है। यदि हम बात करें किसी व्यक्ति को टाइफाइड है तो उसके लिए कौन सी जांच करवाना पड़ेगा उनको, तो यदि आपको डाउट होता है टाइफाइड का तो आप कुछ जांच करवा सकते हैं, जैसे क्या खून की जांच में सैल्मोनेला टाइफी या पैराटाइफी एंटीजन डिटेक्शन टेस्ट या जिसको टाइफी डॉट या सैल्मोनेला टाइफी आईजीएम भी बोलते हैं। साथ में क्या होता है, काफ़ी बार ब्लड या स्टूल कल्चर वगैरह टेस्ट की ज़रूरत होती है। उसके साथ साथ में आपके डॉक्टर आपका CBC complete blood count test भी करवा सकते हैं। यदि बात करें कि टाइफाइड में क्या खाना चाहिए, तो टाइफाइड के पेशेंट में क्योंकि क्या होता है, पेट खराब होता है, पेट कमज़ोर होता है, तो आप ऐसा खाएं जो पेट के लिए फ़ायदेमंद हो। तो आप खा सकते हैं केला है, चीकू है, पपीता, सेब, मौसमी, संतरा वगैरह आप ले सकते हैं। साथ में हरी सब्जियों में पालक, पत्ता गोभी, फूल गोभी, गाजर, साथ में दाल और खिचड़ी आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। उसके साथ में दही या आप ताज़ा जूस वगैरह ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा में मात्रा में पानी पीजिए, क्योंकि आपके लिए पानी बहुत ज़रूरी होता है। यदि बात करें कि टाइफाइड में क्या नहीं खाना चाहिए, कौन से फूड अवॉइड करना चाहिए टाइफाइड फीवर के केसेस में, सो आपको जो है ना कैफीन युक्त चीज़ें मतलब कॉफ़ी, चाय वगैरह कम लेनी चाहिए, इससे आपका हो सकता है पेट और ख़राब हो जाए। साथ में जो रिफाइंड घी तेल वगैरह होते हैं, प्रोसेस फूड जैसे समोसा, बर्गर, पिज़्ज़ा वगैरह बाहर के होते हैं, पैक्ड फूड वगैरह ये अवॉइड करें। साथ में मक्का वगैरह, बेसन वगैरह इनका सेवन कम करें। शकरकंद, कटहल जो भारी चीज़ होती हैं वो भी कम खाएं। भूरे चावल वगैरह आप कम खाएं। आप चावल सा जो वाइट चावल होता है, वाइट राइस वगैरह ले सकते हैं। साथ में ज़्यादा मिर्च का इस्तेमाल ना करें, मिर्च का सॉस वगैरह या मिर्च का किसी भी रूप में ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। सिरका वगैरह, अचार वगैरह इनका भी कम से कम इस्तेमाल करें या ना ही इस्तेमाल करें। उसके अलावा गरम मसाला वगैरह जिसमें मिर्च वगैरह होती है वो भी कम इस्तेमाल करें और खटाई वगैरह, तो ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करें जिससे आपका पेट ख़राब ना हो।
यदि बात करें कि टाइफाइड फीवर से कैसे बचाव कर सकते हैं हम, तो उसके लिए क्या होता है, जब भी आप बाहर खाना वगैरह खा रहे हैं या घर में भी खा रहे हैं तो खाने से पहले हाथ धोएं और वैसे भी दिन भर में काफ़ी बार हाथ धोना चाहिए। उसके अलावा जो पानी जो है दूषित पानी से बचें, जो पैक्ड वाटर होता है बॉटल वाटर, उसका इस्तेमाल करें और उसके साथ साथ में कच्चे फल और सब्जियां वगैरह होते हैं उनको बिना धोए ना खाएं और ऐसी चीज़ें खाएं जो गर्म हो। तो गर्म जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनके ज़रिए जो क्या होता है टाइफाइड फीवर फैलने के चांसेस कम रहते हैं। यदि बात करें टाइफाइड फीवर की ट्रीटमेंट की, इसमें कौन सी दवा दी जाती है, तो इसके लिए मुख्यतः जो होती है एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट चलता है। आपके डॉक्टर आपको सिप्रोफ्लॉक्सासिन वगैरह चला सकते हैं, सेफिक्सिम, सेफ्ट्रियाक्सोन या फिर अजिथ्रोमाइसिन का किसी भी एक एंटीबायोटिक का पूरा कंप्लीट डोज आपको लेनी होगी। और इसमें के यदि हम बात करें इसको बुखार को सही होने में कितना समय लग सकता है, कितने दिन तक ये बुखार रह सकता है, तो ये टाइफाइड फीवर जो होता है लगभग छः से तीस दिन तक लग सकते हैं। और इसमें आपको एंटीबायोटिक वगैरह जो आपकी होती हैं आपको पूरी डोज लेनी है। यदि आप डोज नहीं लेंगे तो हो सकता है आपको दोबारा से उसका ट्रीटमेंट करवाना पड़े। सो इससे रिलेटेड अगर आपकी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। With this thank you very much for watching Healths Rainbow.